Good morning students, we'll proceed further with the society and religion. The Vijayanagar rulers were the followers of the Hinduism. ये हिंदुज्म में बिलीव करते थे। Rulers of Sangam dynasty followed the Shaivatism tradition. जो संगम डायनेस्टी के रूलर जो थे वो शिवात्म ट्रेडिशन में बिलीव करते हैं, यानी कि भगवान शिव में। The lord of other dynasty Vaishnavism में, जो अदर डायनेस्टी थी वो वैष्णव वैष्णव जो है देवी है उनमें बिलीव करते थे। And the kings were tolerate towards the other religions, और बाकी सारे रिलीजन्स थे वो दूसरे के रिलीजन को टॉलरेट करते थे। Brahmans were highly respected and the kings were religious. Brahmans को सबसे ज़्यादा रिस्पेक्टेबल पोजीशन दी गई थी, अ, लेकिन वुमेन पोजीशन अच्छी नहीं थी। सती प्रैक्टिस, अ, सती प्रथा चालू थी वहाँ पे, जिसमें हस्बैंड के साथ ही वाइफ को जब वो डेथ हो जाता है तो उसके साथ उसको जलना पड़ता है। Polygamy and the child marriages existed during that period. इस टाइम पे जो, अ, पॉलीगमी था और चाइल्ड मैरिज था बहुत ज़्यादा, अ, अ, ज़्यादा था। और however some women were scholars, कुछ वुमेन्स भी स्कॉलर थी। गंगा देवी ने फेमस बुक लिखी थी, अ, मधुरा विजयम, एंड, अ, उसके बाद है, अ, Tirumalamma and Hayamma was the, uh, poetesses of the repute. ये दोनों के दोनों क्या थी, ये, अ, अ, जो कवि होता है कवित्री होती है, दोनों के दोनों कवित्री थी। कुछ वुमेन जो थी इनकी हाईएस्ट पोजीशन थी गवर्नमेंट में। डिक्लाइन, कृष्णदेवा राय सक्सेसर हुए वीक, लेकिन जो इसको आगे इसके राज्यों को जिन्होंने चलाया था वो वीक थे, कमज़ोर थे। During the reign of Rama Raya an alliance of Deccan kingdom, uh, was, uh, defeated him. उसके बाद डेक्कन किंगडम उसको डिफीट किया और बैटल ऑफ टेलिकोटा जो थी वो लग गई, लड़ाई हो गई। आ, उसने सिटी को पूरा ख़त्म कर दिया, ग्लोरी पूरी ख़त्म हो गई। ये खुद करना बेटा। Bahmani kingdom, Bahmani kingdom was named after the first ruler Alauddin Bahman Shah. Alauddin Bahman Shah से इसका ये शुरू हुआ and he was known as the Hasan Gangu, उसको नाम से जानते हैं। गंगू एक टीचर था। Alauddin Bahman Shah was the official under the Muhammad bin Tughlaq. Muhammad bin Tughlaq के टाइम पे अलाउद्दीन बहमन शाह जो था ऑफिशियल रूलर था वहाँ का। उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस 1347 में डिक्लेयर की, अपने आप को, अ, आज़ाद घोषित किया था। उसने bahmani kingdom का, अ, आविष्कार किया and the capital was initially at Gulbarga and later shifted to the Bidar. पहले, अ, गुलबर्गा थी, उसके बाद बिदार में शिफ्ट कर दी गई कैपिटल इसकी। किंगडम्स लास्टेड 180 ईयर्स तक राज्य किया उन्होंने, 1347 से लेकर 1527 तक। 18 रूलर्स जो थे उन्होंने रूल किया किंगडम में। सबसे पावरफुल जो था bahmani kingdom था। इसके अलावा Alauddin Bahman Shah and Mohammad Gawan and the Firoz Shah Bahmani, ये भी तीन आए। And the powerful, uh, bahmani kingdom जो था वो reached zenith under the rule of the Mohammad Shah के टाइम पे बहुत ज़्यादा फ्लोरिश हुआ ये। Alauddin Bahmani Shah was successfully brought the religious chiefs. इसने बहुत ज़्यादा, अ, रेबेलियस चीफ जो थे अपने कंट्रोल में रखे। उसने पीसफुल माहौल बनाया वहाँ पे। उसने अपनी टेरिटरीज को प्रोविंस में डिवाइड किया जिसको हम तारफ्स कहते हैं, और उसको, अ, तारफदार और गवर्नर्स के अंडर छोड़ दिया।
फिरोज शाह bahmani, Firoz Shah bahmani जो थे एट्थ रूलर थे इस किंगडम के, इन्होंने गॉड किंग जो था नरसिंह राय को डिफीट किया, हराया और इन्होंने ही defeated the Vijayanagar in two battles. Vijayanagar को भी दो लड़ाइयों में हराया उन्होंने, उन्होंने ओवरथ्रो किया उनको और रिचार्ड दो को भी अपने पास कब्जा कर लिया जो कि Vijayanagar ने हथियाया था। उन्होंने थर्ड बैटल में लॉस्ट किया and he step down from the throne in the favour of his brother Ahmad Shah due to his defeat. अपनी हार के कारण वो अहमद शाह जो थे उनका जो भाई था वो आया। And Firoz Shah is better known for the learned man and poet than a ruler. वो पोइट भी थे और रूलर भी थे और एक लर्नड मैन थे और उन्होंने बहुत सारी लैंग्वेज की मास्टरी की है, Persian, Arabian, Turkish, Telugu, Kannada and Marathi, ये सभी उनको आती थी। Invited scholar to the court, उन्होंने कोर्ट में अपने स्कॉलर्स को इन्वाइट करते थे। डेक्कन जो था उनका एक कल्चरल सेंटर था इनके राज्य का। Ahmad Shah, Ahmad Shah avenge the brother defeat, उसने अपने भाई का बदला लिया और उसने डिफीट किया, हराया Vijayanagar सिटी को, उसको रीस्नैक्ट कर दिया उसको और कैपिटल जो थी गुलबर्गा से बिदार में ट्रांसफर कर दी। Mohammad Gawan, Mohammad Gawan was the Persian merchant. He came to India in 1460. He was appointed as ordinary officer. ये पर्शियन था और ये आया, इसको एक ऑर्डिनरी ऑफिसर अपॉइंट किया गया। स्लोली वो rose to become the prime minister of Muhammad Shah three. उसने कोशिश किया मैं प्राइम मिनिस्टर हो जाऊँ मोहम्मद शाह थ्री का। और Sultan was only nine years old. उस समय सुल्तान सिर्फ नौ साल के थे। He made the kingdom more powerful and prosperous. Kingdom को बहुत ज़्यादा उन्होंने पावरफुल बनाया और उन्होंने उड़ीसा और कोंकण को भी हराया। उन्होंने दाभोल और गोवा को वहाँ से कैप्चर किया Vijayanagar से उसको, और उन्होंने वारंगल को भी, रूलर ऑफ वारंगल को भी उन्होंने उनको हराया।